तो दोस्तों Trading Psychology की अपनी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। मतलब इस पे और बहुत सारा डिस्कशन है। आ, मैं थोड़ा सा आइडिया भी दूंगा कि किस आ, तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं इसमें, लेकिन उसके पहले मुझे कुछ क्वेरीज, कुछ क्वेश्चंस ऐसे आए थे जो मुझे लगा कि एक बार इसके ऊपर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, इसको डिस्कस कर सकते हैं सबके साथ। ये क्वेश्चंस कुछ है जो मुझे पर्सनली पूछे गए थे, लेकिन मैंने उनसे परमिशन लिया है कि अगर मैं इसके ऊपर इन जनरल बात करूं, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसे क्वेश्चंस इस सीरीज में जो जुड़े हैं उनमें बहुत लोगों के दिमाग में आते होंगे, या अलग-अलग तरीके से हम सभी Trading में ऐसी कुछ चीज़ें फेस करते हैं, तो वो डिस्कस करते करते आगे बढ़े तो अच्छा रहेगा सबके लिए, क्योंकि हमें हमारा अल्टीमेट गोल क्या है यहाँ पे कि हम अपना एग्जीक्यूशन बेटर करें। हम जो सिस्टम स्ट्रैटेजीज या एक मैथोलॉजिकल ट्रेडर तो बने, लेकिन वहाँ प्रॉब्लम क्या होता है, Trading सिस्टम बहुत लोगों के पास है, प्रॉब्लम अल्टीमेटली एग्जीक्यूशन का है ना, फॉर व्हाटएवर रीजन। आप उसको इमोशनल Trading बोल लो, आप जो भी चीज़ बोलो, लेकिन अल्टीमेटली वो चीज़ें एग्जीक्यूट नहीं हो पाती है। उसके लिए क्या-क्या इश्यूज है, एक नहीं है, बहुत सारे टाइप्स के इश्यूज होते हैं, और वो डिस्कस करके हम फिर उसके सॉल्यूशन पे बात करें। अब जो अभी तक हमने डिस्कस किया है कि सारे इश्यूज का एक कॉमन जो एक जड़ है ना, वो shadow P&L पे है, है ना। अब ये एक सीरीज है, तो जो लोग हैं जो पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो अगर पहले के इसके चार पांच जो एपिसोड्स है वो देख ले तो एक रेफरेंस रहेगा, एक आइडिया रहेगा कि क्या हम बात कर रहे हैं। अब देखिए कुछ क्वेश्चंस हैं वो मैं पहले यहाँ पे पढ़ता हूँ और उसके ऊपर फिर हम बात करते हैं। तो एक एक क्वेश्चन था कि जो हमने बात किया ना थ्री एम पे, मी मेथड एंड मार्केट्स, तो ये है जो एक मेथड पे कि does the same और single method may be fruitful as the market characteristics and trend changes? Do we need to master at least one more method to implement if we see that the method number one is not helpful in current market conditions or maybe less fruitful? So basically question क्या है कि क्या हमें अगर एक सिस्टम है और उसका हो सकता है कि फेवरेबल सिनेरियो नहीं है, तो जो हमने बात किया था ना कि मार्केट ट्रेंड एंड मी, मतलब ये दोनों, जैसे हम तीन सर्कल की बात कर रहे हैं थ्री एम मैट्रिक्स पे, ये दोनों तो है जो होने चाहिए, मतलब हम जो स्ट्रेटेजी फॉलो कर रहे हैं उसका फेवरेबल मार्केट सिनेरियो है तो वो परफॉर्म करेगा, ये तो बहुत ऑब्वियस है। अब उसमें अगर मार्केट का ट्रेंड चेंज हो जाता है तो क्या होना चाहिए, और क्या इसकी वजह से हमें एक से ज्यादा मेथड पे काम करना चाहिए या हमें पता होना चाहिए। अब पहली बात है कि ये क्वेश्चन उन्हीं को आ सकता है जो किसी एक मेथड पे अच्छे से काम कर रहे हैं।
So it's a good question and it's an achievement I would say. मतलब ये क्वेश्चन आया है, इसका मतलब आप एक मेथड पे तो अच्छे से काम कर रहे हो, ठीक। अब एक मेथड मतलब हम मैं एग्जांपल लेते हैं, सिंप्लिसिटी रहेगा कि मान लो मैं कैश में या पोजिशनल स्टॉक्स में ट्रेड करता हूँ, buy and sell, let's say mid cap small cap. अब जब मिड कैप और स्मॉल कैप ऊपर जा रहे हैं तब तो मैं जिस भी मेथड से उसको बाय कर रहा हूँ, सेल कर रहा हूँ, उसका फेवरेबल टाइम है and that method will do well. अब मान लो वो जब अंडर परफॉर्म करने लग गए या स्टॉक्स अच्छे परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, तो जो मेरे ब्रेकआउट्स है या जो भी मेथड से मैं ट्रेड कर रहा हूँ वो नहीं चलेंगे। तो ऐसे टाइम पे क्या होना चाहिए? दूसरा, तो उसी टाइम दिमाग में एक क्वेश्चन आ सकता है कि कोई ऐसा मेथड जो ऐसे टाइम पे अच्छा चले, फॉर एग्जाम्पल कि हम ऑप्शंस में कुछ ट्रेड कर रहे हैं या ऐसा कोई दूसरा सिस्टम जो ऐसे टाइम पे हेल्प करे। अब ये टॉपिक एक्चुअली वैसे बड़ा है, लेकिन यहाँ मैं थोड़ा सा टच कर दूं तो इसको क्या कहते हैं, आप मल्टीपल Trading सिस्टम्स जब करते हो, ये एक्चुअली एडवाइजेबल है। मतलब कोई भी अगर सिस्टम ट्रेडर है, अगर कोई भी अगर मेथड से Trading करता है, तो अगर मल्टीपल स्ट्रैटेजीज हो जिसको वो एग्जीक्यूट कर सके। अब यहाँ पे स्टैटिस्टिकली नॉन कोरिलेटेड स्ट्रैटेजीज होना चाहिए, लेकिन उतना कॉम्प्लेक्स हम ना भी करें, एक सिंपल तरीके से समझ लो। ऐसे सिस्टम्स जो आपस में बिल्कुल ही सेम टाइप के ना हो, मतलब आप NIFTY में कोई एक सिस्टम कर रहे हो जो ब्रेकआउट कर रहा है और NIFTY में दूसरा भी कोई ट्रेंड फॉलोइंग टाइप का सिस्टम है, तो वो दोनों में मतलब एक ही टाइप, एक ही मार्केट में दोनों चलेंगे, एक ही मार्केट में दोनों में प्रॉब्लम होगा। तो ये अलग अलग सिस्टम्स मतलब नॉन कोरिलेटेड सिस्टम्स नहीं है, आपको एक्चुअली ऐसा हेल्प नहीं करेंगे पोर्टफोलियो लेवल पे। लेकिन अगर आपके ऐसे सिस्टम्स हैं, अब बिल्कुल सिंपल तरीके से मान लो एक कैश में सिस्टम है जिसमें आप ब्रेकआउट ट्रेड कर रहे हो, एक आपका ऑप्शंस के सिस्टम है, तो ये एक तरह से अलग अलग सिस्टम्स हैं। हो सकता है इनका पे ऑफ अलग अलग हो, अलग अलग तरीके से परफॉर्म करो। तो जिनका पे ऑफ अलग है, ऐसे मल्टीपल सिस्टम्स आर हेल्पफुल होने चाहिए। लेकिन इसको करना कैसे चाहिए, एज गुड एज जैसे आप अलग अलग बुक्स मैनेज कर रहे हो, मतलब एक सिस्टम का पूरा अलग अकाउंटिंग, दूसरे सिस्टम का पूरा अलग अकाउंटिंग, और हो सकता है आगे और सिस्टम जिसका पूरा अलग तरीके से आप इसको मेंटेन कर रहे हो, एंड देन पोर्टफोलियो लेवल पे रिटर्न आता है। तो ये करना, ये एक बोलना एक बात हो गई, इसको प्रैक्टिकली करना, इसके लिए बहुत डिसिप्लिन और यू नो वो टाइप का माइंडसेट जरूरी है। तो आप रिफर कीजिए, इसके पहले मैंने जो बताया था, जो पहला हैक है हमारे पूरे psychology में, fund house. You should think like a fund house, you should become a fund house. तो अगर ये fund house करता तो क्या इसको ऑर्गेनाइज तरीके से करता है ना? तो अगर आप वैसे सोच के करोगे तो then you can implement it well. आपका माइंडसेट ही ऐसा हो गया मुझे काम एकदम ऑर्गेनाइज तरीके से करना है, as if I am like a big fund house managing good funds. देखिए माइंडसेट चेंज करोगे ना, चीजें चेंज होगी। रिटेल जो हमने वो दिमाग में एक बिठा दिया है वैसे नहीं है। आपको काम करने का तरीका, काम अगर कोई भी ठीक तरीके से करे तो आ, कोई भी एक नॉर्मल ट्रेडर भी अच्छे अच्छे fund house का आउट परफॉर्म कर सकता है।
तो हमें सोचना उस तरीके से, ठीक है। तो ये करना चाहिए मल्टीपल मेथड्स, लेकिन पहला स्टेप क्या है, पहले तो आप कोई एक मेथड को ठीक से हम एग्जीक्यूट करना सीखे, फिर आता है मल्टीपल मेथड्स, ठीक। तो आई होप, अ, ये मैंने थोड़ा टच किया जो इंपॉर्टेंट चीज था, तो इट इज इंपॉर्टेंट। हाँ, अब इसमें एक और बात, मेथड एक ही हो मान लो, अब वो मैं फॉलो कर रहा हूं, जब मैं कोई भी मेथड फॉलो करूं मुझे ये पता होना चाहिए कि इसका एक फेवरेबल फेज होगा और इसका एक नॉन फेवरेबल पीरियड होगा, ठीक। ये कोई भी मेथड हो, पहले ही खुद को बोलो, वो, अ, माइंडसेट में रहना ही नहीं है कि अब तो मुझे मार्केट समझ आ गया, अब तो मुझे पता है क्या करना है, कोई भी हो तो मुझे तो रिटर्न्स आएगा, ये नहीं होता है। आप एक, अ, you know, एक, अ, अलग माइंडसेट में हो जहां पे आप करंट सिचुएशन को ही ऐसा समझ के रख, रख, रख रहे हो कि ये ऐसा ही रहेगा। इसको ऐसा रिसेंसी बायस भी कहते हैं, मतलब अभी जो है हमें लगता है ये ऐसा ही रहेगा, तो ये प्रॉब्लम होता है। ऐसा कभी भी नहीं होता, हर मेथड का एक, अ, डिफिकल्ट पीरियड आता है और आपका एक कहीं ना कहीं एक प्रिपरेशन होना चाहिए उस टाइम पे मैं क्या करूंगा। अगर हमने माइंड में डाउनसाइड एक बार अकाउंट कर लिया है तो हमें उसका प्रिपरेशन करना पड़ता है कि उस टाइम मैं क्या करूंगा। अब ये भी होता है कि मान लो मैं एक इन्वेस्टर हूं, मैं कैश में ट्रेड कर रहा हूं, इन्वेस्ट कर रहा हूं एंड आई विल स्टे. अब जब मार्केट में करेक्शन आएगा तो मुझे पता है कि मेरे स्टॉक्स नीचे होंगे, तो उस टाइम मैं ये भी एक्सेप्ट करके बैठूं कि ठीक है, मैं I will wait, I will do nothing और मैं वो पीरियड को जाने दूंगा। That itself is a strategy. जरूरी नहीं है कि उसके लिए कुछ दूसरा, अ, कोई जरूरत है, लेकिन मेरा माइंडसेट प्रिपेयर्ड है उसके लिए, तो वो मेरा प्रिपरेशन है कि ऐसे भी चीजें आएगी। मान लो मैं, अ, स्ट्रैडल्स बेच रहा हूँ, स्ट्रैंगल्स बेच रहा हूँ ऑप्शन में और स्ट्रॉन्ग ट्रेंडिंग मार्केट आया, तो मैं क्या करूंगा, मैं एडजस्ट करूंगा या I just book loss, I get out, I have to handle it, लेकिन वो मेरा प्रिपरेशन होना चाहिए। या फिर मैं उसको दूसरी स्ट्रैटेजीज उस टाइम करूंगा, जो भी I should be prepared, right. तो हमेशा ध्यान में रखना, एक डाउन साइड हर मेथड का होगा। हाँ, एक अच्छा तरीका है जो डाउन द आगे जाके आपको स्केल करने में भी हेल्प कर सकता है, मल्टीपल मेथड्स। वहां पे मुझे लगता है आपको एज ए ट्रेडर जरूर जाना है, वो एक प्रोसेस है, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेरी देखते हैं। मार्केट्स इधर ट्रेंड और consolidate at times, <clears throat> what should be the approach in that scenario? Shall we refrain from trading or maybe the position size should be should be kept minimum? And in trending market, shall we try to scale up and maximize the returns? Or shall we stick to the same position sizing irrespective of market trend? How to tackle this? Kindly explain. अब ये क्वेश्चन है, इसमें दो टाइप का, अ, अ, चीज है। पहला तो है कि what should be the approach in that scenario, कौन से इसमें जब मार्केट ट्रेंड और कंसोलिडेट हो रहे, मतलब अब मैं अज्यूम करता हूं, मान लो आपका ब्रेकआउट सिस्टम है तो ट्रेंडिंग मार्केट में इट विल डू वेल और कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन में there will be a problem. ये तो मेरे ख्याल से हर ट्रेडर को इतना आइडिया रहता है। तो ये मा-, अब जब हम ये सिस्टम कर रहे हैं तो हमें पता है कि ये आ सकता है तो there will be a problem. अब या तो हम इसको एंटिसिपेट करें कि कब कंसोलिडेशन आएगा, कब साइडवेज आएगा, ये एक मेथड का पार्ट हो सकता है।
लेकिन हम कर भी सके, सक्सेसफुली कर पाए तो दैट इज नाइस, नहीं कर पाए तो भी हमें पता है हर, हर एक चीज को सक्सेसफुली एंटिसिपेट करना आसान नहीं है, तो ये प्रॉब्लम आने वाला है। तो what should be the approach, shall we refrain from trading और may be the position size? तो एक्चुअली इस क्वेश्चन में कहीं ना कहीं सॉल्यूशन भी है, है ना, कि क्या करूं अगर मान लो पहले बात तो ये ऐसा पीरियड आ गया, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है कि वो रियलाइज होना कि मेरे सिस्टम का डिफिकल्ट पीरियड है। अब सिस्टम्स और मेथड की जो पा-, बात करते हैं उसमें दो टाइप के ब्रॉड लेवल पे मेथड हो सकते हैं। कि आप एक इंस्ट्रूमेंट पे ट्रेड कर रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल मैं NIFTY में ट्रेड करूं regularly based on any method. दूसरा है कि मल्टीपल, अ, इंस्ट्रूमेंट्स है और जब भी, भी मेरा सिस्टम में वो क्वालिफाई हो तो मैं वो स्टॉक को ट्रेड करूं या वो इंस्ट्रूमेंट को ट्रेड करूं, ठीक है, ब्रॉड लेवल पे ये दो चीज। अब मैं जब एक ही इंस्ट्रूमेंट पे करता हूं और उसका मुझे पता है अगर वो ट्रेंड फॉलोइंग मेथड है तो उसमें कंसोलिडेशन में प्रॉब्लम होगा। अगर वो मीन रिवर्जन मेथड है, मीन रिवर्जन मतलब, अ, ऊप-, ऊपर में बेचना नीचे में लेना टाइप, तो उसमें जब बड़ा ट्रेंड मेरे अगेंस्ट जाएगा तो प्रॉब्लम है। तो अब ये सिस्टम को जब हम बैक टेस्ट करते हैं तो उसके सक्सेस रेशियो होता है, उसका रिस्क रिवार्ड होता है, उसमें एक फेलियर रेशियो होता है। हम अ, पहले तो हम वो पढ़ लेते हैं, हम उसको स्टडी करते हैं, सिस्टम को देख लेते हैं, फिर हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो प्रॉब्लम क्या है, हमें पता ही है ना कि मान लो एक पचास, फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट उसका हिट रेशियो है तो चालीस पचास टका तो वो लॉस में भी जाता है, वो वही तो प्रॉब्लम है, इसी सिनेरियो में वो, अ, लॉस देगा, राइट। वो हमने देख भी लिया है, उसके बाद भी वो उसमें फेवरेबल रिजल्ट है तभी हम उसको ट्रेड कर रहे हैं। अब वो अपने सॉफ्टवेयर से बैक टेस्ट किया हो या मैन्युअली किया हो, कहीं ना कहीं डाउन साइड एक्सेप्ट किया तभी आप सिस्टम को ट्रेड करो। और इसीलिए जरूरी है सिस्टम को ट्रेड करने से पहले कि उसको स्टडी कर लें। अब वो कर लिया है तो फिर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि हम हमारे मेथड्स को हमेशा कोशिश करते हैं आउटस्मार्ट करने की। आप ये नोइंगली अननोइंगली आप समझ लो हर एक ट्रेडर का ये इशू कि इसीलिए ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज भर भर के है, सब जगह डिस्कस होते हैं, पेपर पे बहुत सारे स्ट्रेटेजीज होते हैं, लेकिन एग्जीक्यूशन हार्डली कुछ होता है। इसका रीजन ही यही है कि हम एवरी टाइम जब कोई स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंट करते हैं फिर हमारा कोशिश रहता है, अच्छा मुझे पता तो है कि उसमें फोर्टी परसेंट टाइम लॉस होता है, लेकिन उसको बचाऊं कैसे, तो पहले ही मार्केट में समझ जाऊं कि नीचे जाने वाला है तो पहले ही निकल जाऊं, है ना, ये कोशिश रहता है। फिर जब वो नीचे आता है या हो रहा है तब उधर मैं मतलब every time we try to do something कि मैं स्ट्रेटेजी को बेटर कर लूं। उसका बैक टेस्टिंग में आ रहा था ना कि सिक्सटी परसेंट हिट रेशियो है, मेरे को सेवेंटी एटी करना है उसी स्ट्रेटेजी में, so I try to play smart. इसके प्रॉब्लम क्या है पता है, जब हम स्मार्ट बनने की कोशिश करते हैं और कोई हम डिसीजन ऐसा ट्विक कर लेते हैं स्ट्रेटेजी को, और फिर जब वो हमारे फेवर में आता है तो हम एक गलत लेसन लेते हैं। गलत लेसन क्या है कि जो मैंने किया था ना वो सही था, क्योंकि उससे फायदा हुआ, तो हमने सीख लिया वो रॉन्ग लेसन। तो ये जो टिपिकली जो है ना, हर ट्रेडर रॉन्ग लेसन से तो सीखते रहता है। मतलब ये लेसन आया बेस्ड ऑन द आउटकम, मतलब ये करने के बाद अगर मुझे प्रॉफिट हुआ है तो जो मैंने किया वो सही था। अब क्या हुआ पता है, ये जो करने से आपको अगर कुछ फायदा हुआ है इन द प्रोसेस आपके सिस्टम मेथड का तो बैंड बज गया। आपने समझ लिया कि मैं स्मार्ट हूं, मैं तो सिस्टम से बेटर हूं, मेरा जजमेंट काम करता है, है ना। अगर आपका जजमेंट उतना अच्छा है और आपने कोई ऐसा चीज देख के सिस्टम में ट्वीट किया, किया था और उससे वो वर्क हुआ है, तो the first thing you should do is वो जो भी आपने देखा वो आपके सिस्टम का रूल बनना चाहिए, प्रोसेस बनना चाहिए। चाहे पूरी तरह से ऑब्जेक्टिव ना हो, आप मतलब, आप थोड़ा analysis करके ही करते हो, लेकिन जो भी आपने रीड किया वो एक तरह से आपके सिस्टम का पार्ट बनना चाहिए। अगर आपने नहीं किया तो ये जो लेसन सीख के आपने आज प्रॉफिट किया था वही तकलीफ देने वाला है ना। तो वो जो स्मार्टनेस है वो वहां पे भारी पड़ जाएगा, सिस्टम भी इन प्रोसेस में गया और अल्टीमेटली जो हमने रीड किया था वो सब वर्कआउट ही नहीं हुआ। तो अब ये बात है कि जब हम एक एक इंस्ट्रूमेंट करते हैं तो उसको तो अगर एक सिस्टम फॉलो करते हैं तो उसके तो हर अपसाइड डाउनसाइड एक्सेप्ट करके ही चलना चाहिए। नहीं उसमें हम analysis करते रह रहे हैं, then we should try and see अगर हमें लगता है कि कंसोलिडेशन आया है या इसका डिफिकल्ट पीरियड आया है, then what we should do, उसको पोजीशन साइजिंग से हम टैकल कर सकते हैं। ठीक है, पोजीशन साइजिंग, अच्छा इसके ऊपर मैं बात करूं उसके पहले भी अगर मान लो आपके ऐसा सिस्टम है जिससे आप क्वालिफाई होने के बाद स्टॉक सिलेक्ट करते हो, अब मान लो ब्रेकआउट का आपका कोई सिस्टम है, वो सिस्टम में सबसे पहला क्या होगा कि आपके ब्रेकआउट के स्टॉक्स आने कम हो जाएंगे, नंबर वन। दूसरा, मान लो मार्केट ट्रेंडिंग से थोड़ा साइडवेज डाउन साइड या करेक्शन हो रहा है। दूसरा ये होगा कि आपके कुछ ट्रेड्स फेल होने स्टार्ट हो जाएंगे और तब आपको आइडिया आता है कि नहीं ये फेवरेबल टाइम नहीं है। ठीक, वो सिस्टम्स में वैसा आइडिया आता है और हर एक हर एक जन ये एक्सपीरियंस करता है। प्रॉब्लम कहाँ आता है मैं बता रहा हूँ। प्रॉब्लम ये होता है कि जो लॉस जहां बुक करना चाहिए वह ज्यादातर लोग बुक करते नहीं है, होप में बने रहते हैं, वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता है। और दूसरा प्रॉब्लम होता है कि जब ट्रेड्स फेल हो रहे हैं तो हम वो सिस्टम को ही अबंडन कर देते हैं, कुछ दूसरा ढूंढने की कोशिश। ये दो प्रॉब्लम की वजह से ज्यादातर लोग वहां पे स्ट्रगल करते हैं। ये इसलिए भी डिस्कस कर रहा हूं, ये एक एक चीज हमें समझनी है और हमें दिमाग में घुसानी है कि प्रॉब्लम्स क्या है, है ना। और अगर हम कॉमन लोगों की तरह ही सोचेंगे और उसी वही गलतियां हम बार बार रिपीट करेंगे तो रिजल्ट्स वही रहेंगे। रिजल्ट कहां से एक्स्ट्राऑर्डिनरी होने वाले, ठीक। अब दोनों ही केस में अगर मान लो डिफिकल्टी का आइडिया आया है तो refrain I would not say, मतलब या तो वो थोड़ा आगे का स्टेज है, सबसे पहला एटलीस्ट ये कर सकते हैं कि पोजीशन साइजिंग कम कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि रिफ्रेन पूरी तरह से करना कैन बी डेंजरस अगर आप वहां तक अगर कन्विक्शन नहीं गया है। उसके ऊपर भी बात करेंगे। जिस सब्जेक्ट पे मैं रिलेटिव स्ट्रेंथ ब्रेथ जहां पे मैं बात करता हूँ मार्केट रेजिम analysis, वहां पे कोशिश वही होता है कि हम मार्केट को थोड़ा सा रीड करें और कौन से मार्केट सिनेरियो में क्या स्ट्रेटेजी अप्लाई करना चाहिए वो हिसाब से वो मेथड्स बिल्ड करें। वहां तक पहुंचते हुए बहुत अच्छा है, नहीं तो अदरवाइज पोजीशन साइजिंग कम हो जाना चाहिए। अब पोजीशन साइजिंग अपने आप में एक अलग सब्जेक्ट है, उसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो करूंगा, अपन बात करेंगे पोजीशन साइजिंग भी हम कैसे, अ, अ, डिफाइन कर सकते हैं एंड ऑल दैट, वो डिपेंड करता है बहुत सारे Trading सिस्टम पे भी, लेकिन एटलीस्ट हम ऐसे टाइम पे वो कम कर दें, ठीक। वो एक तरीका है कि डिफिकल्ट पीरियड कम पोजीशन से निकले और फिर आपको आइडिया है कि now position, uh, now markets favour कर रहे हैं आपके सिस्टम को, तो आप position size रिस्टोर कर दो। ये भी एक तरह से थ्योरेटिकल स्टेटमेंट है, इतना आसान नहीं है कि मार्केट कम अब डिफिकल्ट पीरियड में जा रहा है, हमने पोजीशन साइजिंग कम कर दिया, अब अच्छा कर रहा है मैं बढ़ा दूं, इमीडिएटली नहीं होता है, लेकिन अगर आप वो अटेम्प्ट करोगे एटलीस्ट दैट इज बेटर। अब ये भी जब आप कर रहे हो, ये अपने प्रोसेस का ही पार्ट हो सकता है। मतलब अगर मैं ये बोलूं, मुझे पता है ना कि कहीं ना कहीं डाउन साइड आएगा उस, अ, स्ट्रेटेजी का, तो उस डाउन साइड के लिए मैं पहले से ही अपना पोजीशन साइजिंग पे प्रिपरेशन रखूं। वो सिस्टम का ही पार्ट हो सकता है कि ये फेवर सिस्टम होगा तो मैं ये पोजीशन साइजिंग से करूंगा और डिफिकल्ट पीरियड होगा तो पोजीशन साइजिंग ऐसा होगा। सो माय, uh, आइडिया इज कि आपका जितना भी ये सब चीज है ना, अगर आप प्रोसेस में इन्वॉल्व कर दोगे ना, तो ऐसे जो क्वेश्चंस आते हैं ना, ये अपने आप कम हो जाएंगे, एम्बिग्यूटी कम हो जाएगा, आपके पास सब कुछ डिफाइंड है ना, और वो लेवल पे आना है अपने को, हर एक को, है ना। और इसी का मतलब shall we stick to same position sizing irrespective of market trend, ये एक अप्रोच होता है जब नॉर्मली हम लोग जब सिस्टम टेस्ट करते हैं तो हम बैक टेस्ट करते हैं या सिस्टम को स्टडी करते हैं, तो हम पोजीशन साइजिंग पे वेरिएशन तो करते नहीं है, सेम पोजीशन साइजिंग से ही हमने सिस्टम देखा है, तो उस टाइम पे तो हमने जो, अ, आउटकम आया उसको एक्सेप्ट किया है ना, इसीलिए अगर वो सेम ओरिजिनली तो इट शुड बी सेम, लेकिन प्रैक्टिकली कभी-कभी ड्रॉडाउन को हैंडल करना डिफिकल्ट होता है, इसीलिए उस टाइम पे पोजीशन साइजिंग हम कम कर सकते हैं। लेकिन उसके अपने कुछ, अ, अ, प्रोज एंड कॉन्स होते हैं हर मेथड के, लेकिन, अ, प्रैक्टिकल हम अगर बात करें तो डिफिकल्ट पीरियड में पोजीशन साइज, साइज कम करने से थोड़ा पेन जरूर कम हो सकता है, लेकिन डिफिकल्ट पीरियड कब अच्छा बन जाएगा वो नोटिस देख के तो होता नहीं, इसलिए हमें सिस्टम को कंस-, उसमें कंसिस्टेंट रहना वो जरूरी है, राइट। इसीलिए सिस्टम ही अगर ऐसा हो, अगर हम मल्टीपल इंस्ट्रूमेंट्स में कर रहे हैं कि डिफिकल्ट पीरियड में ट्रेड ही वो कम आ रहे हैं, that itself will, uh, keep you on track. अब एक और क्वेरी देखते हैं। Sentiments and emotions are very much attached with trades and shadow P&L. Even if we have clear entry and exit plans, still at times we do fall for early exits. Those times frustration grows and we think that we are not gaining or getting the optimum results which should be achieved in respect to system and knowledge we have. So, uh, इसमें एक तरह से एक्सेप्ट भी किया और एक तरह से पता भी है कि shadow P&L का ही प्रॉब्लम है। मतलब क्वेश्चन क्या है कि क्लियर एंट्री और एग्जिट प्लान है, उसके बाद भी we fall for early exits, और उस टाइम पे frustration grows, we think that we are not. अब देखिए कि अगर हम लोग ये प्रॉब्लम की जड़ कहाँ पे ये है कि हमें लगता है यार बुक कर लो, एग्जिट अर्ली कर, कर देते हैं, प्रॉफिट बुक कर लेंगे। पह-, दो केसेस होते हैं, प्रॉफिट बुक करते हैं या नीचे आ रहा है, लॉस भी हो रहा है, stop loss दूर है, जल्दी निकल जाते हैं, क्यों इतना लॉस लेना। दोनों ही केस में इशू है जो हमने पहले की वीडियोस में किया था। पहला तो है shadow P&L। ये आता क्या कहाँ से है, क्यों प्रॉफिट और लॉस बुक कर लेते ये चीज आया है, ये आया है because हमारा ध्यान ही P&L है ना। तो ये इश्यू ही है shadow P&L, और ये इमोशनल Trading को ही लेके आएगा। और कोई भी तरीके से आप करो, कहीं ना कहीं हर ट्रेडर इससे सफर करेगा ही। ये मैं इतने साल के एक्सपीरियंस के बाद आपको कह सकता हूँ, कोई भी मेथड में ये आपको तकलीफ देगा। अब आप इसके लिए पूछो अपने आप से पहले तो कि अगर मैं एग्जिट कर लूं और प्रॉफिट बुक कर लिया, वो प्रॉफिट का मैं क्या करूंगा, कोई और ट्रेड लूंगा, उसका भी stop loss होता है, वो भी तो बच सकता है। तो फिर जो है उसी को स्टिक करने में क्या प्रॉब्लम है। और दूसरी बार अपने आप को ये बोलो कि अगर मैं एक मेथड को ट्रेड कर रहा हूं तो मेरा काम है उस मेथड को स्टिक करना, I will just follow the method. और ये जो है प्रॉफिट और लॉस, ये मैं एवरी ट्रेड पे नहीं देखूंगा, मेरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ एग्जीक्यूशन पे होना चाहिए। बहुत टफ है, लेकिन ये बार-बार ये डिस्कस भी इसीलिए करो क्योंकि हर कोई उसी के आसपास तो स्ट्रगल कर रहा है। अगर मेरा काम है प्रोसेस पे ध्यान देना, मार्केट analysis अच्छा करना, अगर जो लोग सब्जेक्टिव करते हैं, और in the process market will give me returns, और वो रिटर्न एक या दो ट्रेड से नहीं आएगा, वो रिटर्न्स ओवर अ टाइम ही आएगा। आपके हर ट्रेड को अगर आप जज करोगे तो प्रॉब्लम होना ही है, ठीक है। तो इसका जो जड़ है वो shadow P&L। Next is the major cause of the emotion is money. The old mistakes haunt and are blocking the mind. How to get out of these old logs in mind which are mapped in neurons. Losing is what feared always, and the conviction on method or system deep dive in negative territory because of these factors. How to find the solution in this. अब देखिए यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ओल्ड मिस्टेक्स है ना, मतलब एक ही मैं ज्यादा करूंगा, और ब्लॉकिंग द माइंड, मतलब अल्टीमेटली क्या है, ओल्ड मिस्टेक्स। अब ओल्ड मिस्टेक्स या ओल्ड एक्सपीरियंसेस ये हमारे दिमाग में बार-बार है, और उसी से सीखे हुए लेसन्स के बेस पे हम आज डिसीजंस लेते हैं। अब इससे पहले जो मैंने आपको बताया था, ज्यादातर लेसन्स जो हमने सीखे हैं वो रॉन्ग लेसन्स है। क्यों रॉन्ग लेसन्स है? बिकॉज वो हमने डिसाइड किए हैं बेस्ड ऑन द प्रॉफिट और लॉस जो हमने उस ट्रेड में लिया था, उसके बेस पे हमने ये डिसाइड किया कि जो मैंने किया वो सही है गलत। वही सीखे हुए लेसन्स जो सो कॉल्ड आपके दिमाग में है, वही आज जाके आप रिकॉल कर रहे हो और उसी के बेस पे डिसीजंस ले रहे हो। तो ये जो पूरा आप साइकिल समझ रहे हो, यहाँ पे ये पूरा इशू है। तो इसीलिए ये अब, अब द क्वेश्चन है कि इसमें से बाहर कैसे निकलना, क्योंकि जो losing is what feared always, हर कोई यही तो डरता है, और यही इशू है कि कन्विक्शन और मेथड और सिस्टम, यहाँ पे इशू आता है।
लॉस का फियर, मतलब यही हर ट्रेडर इसी से तो परेशान है। अब ये फियर क्यों है? हमें है ना हर चीज को थोड़ा डीक करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा प्रॉब्लम का जड़ कहाँ पे। अब यहाँ पे दो चीजें, लॉस का फियर, ओल्ड एक्सपीरियंसेस। ये दिमाग में निकालने से पहले, ओल्ड एक्सपीरियंसेस दिमाग से निकालने के लिए पहली बात तो हमें वो जो लेसन्स गलत सीखे हैं ना वही करेक्ट करने पड़ेंगे, और वो सब आते हैं आउटकम को लेके। और जो लॉस का फियर है वो भी यही है कि मेरा ये पैसा जाएगा तो क्या। अब हम जब सिस्टम, मेथड, Trading स्ट्रैटेजीज इसकी बात करते हैं, वो क्यों करते हैं? रैंडमली नहीं करना है इसीलिए करते हैं। तो Trading सिस्टम का पार्ट भी होता है कि मैं एंटर कब करूं, मैं एग्जिट कब करूं, मेरा पोजीशन साइजिंग क्या होगा, मेरा रिस्क मैनेजमेंट क्या होगा, ये सब चीज़ें ज़रूरी है। और ये मैं इसलिए वापस बता रहा हूँ, बहुत लोगों को आप में से ये सब चीज़ें पता होगा कि ऐसा होना चाहिए, लेकिन अभी भी उन्होंने ऑर्गेनाइज तरीके से इसको किया नहीं है। बहुत सारे लोग एक्सपीरियंस और जजमेंट के नाम पे खुद ये समझते हैं कि मार्केट में तो एक्सपीरियंस से हमें करना चाहिए। देखिए, जब अच्छा जब जा रहा है तब ठीक है, बट सो कॉल्ड एक्सपीरियंस जब पूरी तरह से गलतियां करने पे आ जाता है ना, तो बहुत डेंजरस मिस्टेक्स होने स्टार्ट होते हैं, जिससे फिर लॉसेस वगैरह कंट्रोल के बाहर चले जाते हैं। बहुत लोग जब क्वेश्चन पूछते हैं ना स्टॉक्स को लेके, आपको पता है ज्यादातर क्वेश्चंस में इशू क्या होता है कि एक स्टॉक बहुत ऊपर लिया है, वहां से बहुत नीचे, अब पूछते हैं कि अब इसका मैं क्या करूं। फ्रेंकली दुनिया में कोई एडवाइस ही नहीं हो सकता। मुझे किसी ने अच्छा बोला था, there can not be a good advice for a bad trade. तो बैड ट्रेड का मतलब क्या है कि आपने लिया, अब आपने एग्जिट किया ही नहीं है, बस होल्ड करे गए, अब उसको कौन से लेवल पे करना है इसको डिफाइन करना बहुत मुश्किल है। खैर, इस पे आते हैं वापस। तो इशू क्या है कि आप ये अगर आपके प्रोसेस में है, ये इसीलिए हम प्रोसेस और सिस्टम की बात करते हैं क्योंकि हमें जो लॉस है ना उसको लिमिट करना है, है ना। लॉस को आप पूरा हटा नहीं सकते हो, प्रॉफिट लॉस के बगैर हो नहीं सकता है Stock Market में। There will be a profit, there will be a loss. Loss कम हो और प्रॉफिट ज्यादा हो, यही अल्टीमेटली हमारा गोल होना चाहिए। लेकिन वो लॉस कम जो हम स्टडी करके करते हैं उसको भी हम आउटस्मार्ट करने की कोशिश करते हैं, वो भी ना हो वो कोशिश करते हैं, और जो प्रॉफिट होना चाहिए उसमें भी हम जल्दी जल्दी निकल के उसको भी लिमिट करने की कोशिश करते हैं। यह सब सारी दिक्कतें होती है। तो अल्टीमेटली पहले तो दिमाग को ये हमें ट्रेन करना जरूरी है कि ये जो फियर है ये दिमाग का है, और हर ट्रेड को जज ना करे तो लॉस हर ट्रेड में नहीं होता है, प्रॉफिट या लॉस ओवर अ टाइम होता है जो लेजर में होता है। ठीक है, ये जो एक, एक ट्रेंड रहता है ना, एक प्रोफेशनल Trading वैसा नहीं है कि आज मैंने कितना कमाया, आज मैंने कितना लॉस किया। आई डोंट थिंक, मतलब शॉर्ट टर्म Trading के लिए भी लॉन्ग टर्म थिंकिंग की जरूरत है। Over a time results matter. Every trade every day को जज करने के प्रोसेस में मेंटली भी एग्जॉस्ट हो जाओगे और हर तरीके से तकलीफ होगी। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि हर ट्रेड हर डे को जज नहीं करना है, और इसीलिए लॉस का फियर, फियर के ऊपर मैं और अलग से बात करूंगा, एक हैक पे हम उसके ऊपर भी करेंगे। लेकिन वो पहले तो वो फियर को कम करने के लिए ही प्रोसेस है, ये आप पहले तो समझ लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, We can't totally eradicate the thoughts on thinking the probability after trades are executed because every trade may not give the same and desired result. So how to control this? Some questions may sound silly, but this is first time. Okay. तो अब यहाँ पे पहली बात तो मुझे अच्छा लगा जो उन्होंने ही बोला Monkey Mind, मतलब ये उन्होंने ही लिखे हुए हैं जिन, जिसने पूछा। तो, अ, वो पास्ट की वीडियो में जो हमने Monkey Mind डिस्कस किया था, वही हमारा, हमारे दिमाग में सब कुछ चलते रहता है ना, प्रॉब्लम की जड़ वहीं पे सब है। तो पता तो है, ये क्वेश्चंस जो मैंने वीडियोस रिकॉर्ड किए उसके ऊपर आया है, इसीलिए मैं डिस्कस भी कर रहा हूँ क्योंकि उस प्रोसेस में क्वेश्चंस आते हैं दिमाग में और वो हम लोग डिस्कस करके आगे बढ़े। तो पहले तो हम टोटली उसको नहीं, थॉट्स को हटा नहीं सकते, आई कैन अंडरस्टैंड। और हमें पता है, मतलब सी प्रोबेबिलिटी आफ्टर ट्रेड्स, मतलब हमें पता है कि देयर इज अ प्रोबेबिलिटी, है ना, लेकिन प्रोबेबिलिटी क्या है कि every trade may not give same results. मतलब हमें, हमें लगता, हम तो हर ट्रेड प्रॉफिट हो इसके लिए ही करते हैं, इट्स अ सिंपल थिंग, कोई भी ट्रेडर उसी के लिए ट्रेड डालता है। लेकिन पता भी है ना at the back of the mind ये तो है ही कि हर ट्रेड प्रॉफिट में होगा ये जरूरी नहीं। तो लॉस क्या होगा, या तो उसको हैंडल करेंगे या उसको जो है, अ, हमारा रिस्क मैनेजमेंट उसी के लिए है कि लॉस भी हो सकता है। तो जब ये होता है ना, मैं सिर्फ सिंपल चीज कह रहा हूँ, एक काम करो, आप एक अपने डॉक्यूमेंट में एक वर्ड फाइल बनाओ, हर एक डेट का या हर एक, मतलब अलग-अलग डेट्स का हो सकता है, अगर आप एक्टिव ट्रेडर हो तो हर एक दिन का, उसमें अपना ऊपर fund house का नाम लिख दो। जैसे मैं अगर लिख रहा हूं तो to Prashant Shah fund house, and every day ये जब ट्रेड लेने के बाद ये जो जितनी भी दिमाग में चीज आती है ना Monkey Mind की, बस लिखो, राइट इट डाउन, ठीक है, और, अ, अपने एक्सपीरियंसेस को अच्छे से एक्सप्लेन कर दो। बस एक ही चीज करो, एक बार लिखो एंड वो ट्रेड के लिए कुछ करो। अपने आप को ये बोलो कि मैं आगे फ्यूचर में बेटर हैंडल कर पाऊं उसके लिए मैं लिख रहा हूं। अगर मुझे लग रहा है मैंने कोई ट्रेड लिया as per my system, as per my analysis, अब मुझे लगता है यहां तक टारगेट है, अ, और मैं उसके लिए मुझे वेट करना चाहिए, लेकिन वो अब थोड़ा ऊपर आया तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं निकल जाऊं या मैं, मतलब ये जो भी ऐसे जो दिमाग में आ रही है ना, जस्ट लिख दो। हो सके तब तक सिस्टम को और जो आपने सोचा है उसी को फॉलो करो, ट्रेड प्लान को ही फॉलो करो, लेकिन लिख लो ये सब कि ये सब चीजें आ रहा है। हर एक ट्रेड का हो सकता है अलग अलग, जितना मर्जी उतना लिखो, लिखते जाओ। फिर उसका क्या करना है मैं आगे की वीडियोस में आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो पहला तो आप चीज इसको करो, इस तरह से इसको हैंडल करने की कोशिश करते हैं, ठीक। अनदर क्वेश्चन, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट था, बड़ा क्वेश्चन था, इसको थोड़ा शॉर्ट में करके मैंने लिखा है यहाँ पे। Family questioning, how much you earn last month, how much you lost, we should grow every month. So family and people जज यू। जब आप Trading से ये सब इश्यूज हो सकते हैं from your monthly quarterly performance. We also start judging ourselves based on P&L. Are we doing correct things? Trading systems have some purple patches, pressure of outperforming constantly, approach of कर्म का फल की इच्छा मत कर।
तो ये क्वेश्चन था, एक अच्छे प्रैक्टिशनर ने पूछी हुई चीज़ है और मैंने उनसे परमिशन भी लिया था कि इसको मैं ब्रीफली टच करता हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, खास करके जो लोग एक्टिवली ट्रेड वगैरह करते हैं, कहीं ना कहीं फैमिली प्रेशर होता है और इवेंचुअली हम लोग भी वही जज करते हैं बेस्ड ऑन P and L. अब इसका जड़ कहाँ पे है? देखिए, जॉब और प्रोफेशन का एक फ़र्क होता है। जॉब में आपको एवरी मंथ एक फिक्स्ड अमाउंट आता है, प्रोफेशन में नहीं होता, और Trading एक प्रोफेशन है। और Trading मार्केट्स ऐसा है ही नहीं कि आपको हर महीने का एक सेम ट्रेंड रहेगा और वो बेसिस पे आउटकम होगा। There can be some income strategies in option trading, वो एक अलग सब्जेक्ट है, अलग डिस्कशन है, लेकिन वहां भी ये कुछ इमोशनल एस्पेक्ट्स होते हैं और उसकी वजह से वहां भी लोग सफर करते हैं। अब जब नॉर्मल Trading में हम बात करें, एक तो आपका कोई ऑप्शन स्ट्रेटेजी हो, कोई अलग अलग अलग, अगर आप मल्टीपल स्ट्रेटेजीज ट्रेड करते हो दैट कैन हेल्प. ये सब के बाद भी कोई भी मार्केट में कंसिस्टेंटली एक ही टाइप का रिजल्ट आएगा ऐसा नहीं होगा, हर महीने एक टाइप का ही आउटकम आएगा ये नहीं होगा। और ये जब आपको पता है तो आपको अलग ही सोचना है जो बाकी लोग सोच रहे हैं उससे। और Trading में जब मैंने ये सीरीज की स्टार्ट की जिसमें इसका ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ये जो कॉमन टेंडेंसी होता है ना, जिस तरह से नॉर्मल लोग सोचते हैं वैसे सोचने से Trading में प्रॉब्लम ही होती है। सोच थोड़ी अलग ही बिल्ड करनी पड़ती है, डेवलप करनी पड़ती है और इसमें बहुत सारा मैच्योरिटी वाला एस्पेक्ट होता है। इनफैक्ट मुझे ऐसा लगता है कि Trading इंसान को बहुत मैच्योर बनाता है। मतलब हमें पता है कि प्रोबेबिलिटी होता है हर चीज़ का, आप कितने भी अच्छे से करो आउटकम पूरी तरह से आपके कंट्रोल में नहीं होता है। डिसीजन सही या गलत सिर्फ आउटकम के बेस पे हम जज करते हैं वैसा नहीं होता है। हम पूरी तरह से इनपुट पे काम कर सकते हैं, आउटपुट रैंडम हो सकता है, लेकिन अगर पूरी तरह से हमारा फोकस सही जगह पे हो तो over a time outcome favourable हो सकता है। ये चीजें हैं ना, ये अंडरस्टैंडिंग जिस दिन दिमाग में फिट हो जाए ना, Trading बहुत अच्छा होता है। तो पहली बात तो आपको फैमिली और ये सबको आ, मतलब उनकी थॉट प्रोसेस से आप अलाइन नहीं कर पाओगे, लेकिन अल्टीमेटली उनका भी एक्सपेक्टेशन ये है कि over time you should do well in markets. पहली चीज तो उनके उनके लिए एटलीस्ट अपने लिए नहीं तो उनके लिए एटलीस्ट ये जरूर करो कि ऐसी सीवियर गलतियां मत करना जिसकी वजह से वो भी प्रॉब्लम में है। जैसे आप कोई ज्यादा लेवरेज लेके काम करोगे जिसमें बहुत बड़ा ऐसा नुकसान हो जाएगा जो कंट्रोल के बाहर है, वो आपके साथ उनको भी प्रॉब्लम में डालेगा, वो काम कभी मत करना, पहली बात ये। दूसरी बात, यहाँ पे हर चीज कैलकुलेटेड होता है, रिस्क आप जो भी एक डाउन साइड होता है वो कैलकुलेटेड हो तो पेन जो होगा ना वो बेरेबल होगा और उसमें सब जल्दी ओवरकम कर पाओगे। इसीलिए प्रोसेस का इंपॉर्टेंस है। प्रोसेस में ये होता है कि कुछ ड्रॉडाउन कैलकुलेटेड होता है, इवेंचुअली आप उसको ओवरकम कर सकते हो उसी प्रोसेस को स्टिक करके। तो चाहे हर महीने नहीं, लेकिन ओवर अ टाइम हो सकता है हर क्वार्टर या over a time you will be in a better shape. इसीलिए प्रोसेस को स्टिक करना ज्यादा जरूरी है, पहली बात तो ये। और बाकी सब चीजों को नॉइज समझ के साइड में रखा करो। कोई कुछ बोलता है तो स्माइल करो, हाँ मेक श्योर आप गलत काम नहीं करो। अगर आप सही काम कर रहे हो, और सही काम का मतलब है अच्छी प्रोसेस, अच्छे प्रोसेस को एग्जीक्यूशन पे ध्यान देना, फॉलो करना, डिसिप्लिन बने रहना, वो जब आप कर रहे हो तो बाकी ये सब चीजों को नॉइस समझ के साइड में रख देना। और अगर ये आप करोगे तो आप खुद को सिर्फ पी एंड एल के बेस पे जज नहीं करोगे। एटलीस्ट ये सीरीज से आपको इतना तो समझ में आएगा कि ये shadow P and L बड़ा प्रॉब्लम है, और उसके बेस पे खुद को और आउटकम को, अ, अपने डिसीजंस को जज करना, ये तो बहुत बड़ा गलती है जो हर ट्रेडर करता है, और इसीलिए ज़्यादातर लोग सफर करते हैं। और वो आउटकम और ये सब सिर्फ दिमाग का, दिमाग में है, दिमाग का खेल है। मार्केट्स किसी के कंट्रोल में नहीं है, और अल्टीमेटली जो हमारे, अ, ट्रेड के आउटकम होते हैं वो हमारे जो इमेजिन किए हुई चीजें हैं उससे और एक्चुअल आउटकम का कोई लेना देना नहीं। आपको ऑप्शन में पता है ना, रियलाइज वोलेटिलिटी और इंप्लाइड वोलेटिलिटी, ऐसा आप समझ लो कि ये जो, अ, एक्चुअल आउटकम है वो टोटली अलग होता है, और इसीलिए हमें ये इमेजिनेशन से बाहर आके सिर्फ फोकस कहाँ करना है वो हमें पता होना चाहिए। Trading system have some purple patches, pressure of out performing. Out performing का प्रेशर ये हम दिमाग में ले रहे हैं कि कॉन्स्टेंटली मुझे करना है। अब ये ऐसा तो है नहीं कि आप प्रेशर लेके, अ, कुछ बहुत मेहनत करके कुछ तो करोगे जिससे आउट परफॉर्मेंस आएगा, नहीं। आपका काम क्या है कि प्रोसेसेस पे ध्यान देना, सीखना, अपने आप को बेटर करना, Trading सिस्टम बेटर करना, जिससे आप आउट परफॉर्म कर पाओ। और वहां पे डिसिप्लिन, एग्जीक्यूशन और ये सब चीजें होगा तभी आउट परफॉर्मेंस आएगा, ये प्रेशर लेके नहीं आने वाला, ठीक है। तो इसमें इनफैक्ट आप जितना प्रेशर लोगे, आप जितना सोचोगे और आप जितना मार्केट उसकी वजह से ज्यादा analysis करोगे, उससे हंड्रेड परसेंट आपका अंडर परफॉर्मेंस होने वाला है। तो वो तो आउट परफॉर्मेंस के लिए बहुत खराब चीज है, ठीक है। तो वो समझ लो। तो इसके लिए वो प्रेशर जो है वो दिमाग का खेल है और एक्चुअल Trading से उसका कोई लेना देना नहीं है। और अब जो है कि जो हम गीता के इसमें बार बार बोलते हैं कि कर्म कर, फल की इच्छा मत कर, तो ये, अ, इसको अगर मैं ऐसे बोलूँ तो अल्टीमेटली तो कोई भी जो आदमी काम करता है वो, अ, आउटकम का तो उसको एक्सपेक्टेशन होता ही है। हम काम ही ऐसा करें कि वो अपने आप में ही अच्छा आउटकम बन जाए, तो फिर, अ, लाइफ अच्छा होगा ना। मतलब हमारा काम ही ऐसा हो कि हम, अ, वही आउटकम है, वही I am enjoying, मतलब इतना अच्छा प्रोसेस है और मैं डिसिप्लिन को उसको एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, उसी का I am so proud, और वही मेरे लिए एक अच्छा आउटकम बन जाए। आई मीन, तो अल्टीमेटली जो आउटकम, सो कॉल्ड आउटकम है वो तो अच्छा ही होगा। मतलब मार्केट में अगर मैं अच्छी तरीके से काम करने पे ही ज़्यादा ध्यान दूं तो ओवरऑल रिजल्ट्स अच्छे ही होंगे, है ना। इस डायरेक्शन में हम सोचना स्टार्ट करते हैं। अभी कुछ क्वेश्चंस है जो मैंने यहाँ पे डिस्कस किए, थोड़ा सा, अ, अ, वीडियो बड़ा हुआ, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हम आगे डिस्कस करते जाए ना, उसी में हम queries भी थोड़ा थोड़ा मैं टच करूँ, जहाँ जहाँ मुझे लगे मैं उसके ऊपर थोड़ा वीडियो भी बनाऊँ, क्योंकि और कुछ पॉइंट्स हो सकता है रिपीट भी हो, लेकिन जरूरी है, because यही चीजें हम बार बार फेल, फेस करते हैं। और ऐसा तो है नहीं एक बार बोलने से वो सॉल्व हो गया, नहीं तो फिर डिस्कशन की जरूरत ही क्या थी। इवन बहुत एक्सपीरियंस जो फंड मैनेजर्स है ना, वो भी बार बार ऐसे जगह जाते हैं, मतलब कुछ ऐसे प्रोग्राम्स है जो अटेंड करते हैं जिससे वो उनका माइंड में वापस ये चीजें जो है वो कुछ चीजों का हैमरिंग जरूरी होता है, तो वो वो भी ऐसी चीजें प्रैक्टिस करते हैं। जैसे आप स्पोर्ट्स में भी देखो तो माइंड माइंडसेट और के लिए मेंटर्स होते हैं, कोचेस होते हैं, वो भी इसीलिए होते हैं क्योंकि कुछ चीजों के लिए बार बार हैमरिंग थोड़ा जरूरी होता है। अगर आपने सुना होगा ना, जैसे गौतम बुद्धा के चार चीजें उन्होंने बोली थी कि एक तो सर्वम दुखम, मतलब सब जगह there is a problem. Second है हर प्रॉब्लम का कोई रीजन है। थर्ड है अगर रीजन है तो सोल्यूशन है। तो यही जो चीजें हैं ना वो है प्रॉब्लम analysis, मतलब वो अगर हम ठीक से करें, फिर उसके बाद आता है सोल्यूशन, जिसमें उन्होंने अष्टांग मार्ग बोला था। वैसे ही हम यहाँ पे आठ हैक्स डिस्कस करेंगे जिससे हम इन प्रॉब्लम्स को थोड़ा अलग से टैकल कर पाए। जैसे एक मैंने बोला ना कि एक let's think as a fund house, और ये जो चीजें हैं ना उसको पूरी तरह से लॉजिकली हम नहीं हैंडल कर पाएंगे, इसके लिए हमें कुछ अपने ही साथ थोड़ा सा खेल खेलना पड़ेगा, ये जरूरी है। और मैं कोशिश कर रहा हूं कि ऐसी चीजें शेयर डिस्कस करें, एक्सपीरियंसेस डिस्कस करें कि जिससे बेनिफिट हो सके, ठीक। और इसी में जैसे अभी हमने गीता की एक श्लोक की बात की ना, वैसे उसमें एक और चीज कही गई है जिसमें आप किसी को अगर फॉलो कर रहे हो ना, अगर किसी चीज को आप अच्छे से आपने डिसाइड किया कि फॉलो करना है, तो आप डाउट साइड में रखें और उसको पूरी तरह से फॉलो करो। That is the best way to learn something. जैसे आप अगर कोई नई चीज सीख रहे हो ना, तो जब आप पहले कर रहे हो ना उसको, तो एक जो आपका कोई एक मेंटर होता है ना, उसको आप पूरी तरह से फॉलो करो पहले, उसमें उस टाइम आप पूरा डाउट साइड में रखो, ट्रस्ट करो और फॉलो करो, एंड then जब आप सीख जाओ, एक्सपीरियंस हो जाओ, फिर आप अपनी चीजें उसमें डालो। That is a better way to you know learn and move forward. तो कहीं ऐसे uh, अच्छा मेंटर पहले तो वो मिले, उसके बाद आप उसको पूरी तरह से फॉलो करो, ये एक जरूरी है जब आप इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हो। मैं यहाँ पे जो psychology की हम लोग बात कर रहे हैं, वहां पे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि एक एक करके हम चीजों को डिस्कस करें और आगे बढ़े। मेरा यही रहेगा कि अगर आप इसको पूरी तरह से फॉलो करो ना, और आप में से कोई कुछ लोग भी है ना जिसके लाइफ में वो Trading में वैसे चेंजेस आ जाए, that will be a great achievement. और ये जो भी हम कर रहे हैं उसके लिए वो बेस्ट उसका रिवॉर्ड होगा। ठीक, अगले वीडियो में नेक्स्ट टेक्निक पे, नेक्स्ट हैक पे अच्छे से डिस्कस करेंगे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।